नमस्कार मैं हूँ शत्यपाल और आप देख रहें CWB Hindi News नो वोटों की बढ़त गुरुगराम लोगसभा शीट पर राविंदर जीट सिंग की जीट कोंग्रेस की राजबबर को 75,000 से जाधा वोटों से दिमाद शिर्शा में कोंग्रेस की बीजेपी पर बड़ी जीट कुमारी सहल जा 2,68,000 से ज्याधा वोटों से जीती करनाल लोकसभा सीट से मनोरलाल खटर की जीत 2,19,000 से जादा अंतर से कॉंग्रेस की बुद्धी राजा को हराया उपचुराओं में सेम सेनी जीते कुरूचेतर सीट पर भाजपा जीती नवीन जिंदल ने आपके सुसिल गुपता को 29,021 वोटों से आ रहाया फरिदाबाद में 1,72,000 वोटों से जीते कृष्णपाल गूरजर जजपा नोटा से भी नीची रहे गई हिसार लोकसभा सीट पर कॉंग्रेस की जीत जैपरकास 63,381 वोटों से बीजेपी की रणजी चोड़ाला को हराया समर्थकों में जसन का माहुल अमबाला लोकसभा सीट पर कॉंग्रेस के बरण चोडरे की जीत भाजपा की बंतों कटारिया को 48,806 वोटों से अराया सोनिपत में 21,816 वोटों से जीते कॉंग्रेस के सत्पाल ब्रह्मचारी इनलोव अजजपा के परताशी यहां कोई खास परभाव नहीं छोड़ पाए एम्स दिल्ली जॉपस अपडेट दिल्ली में आई मल्टि टास्किंग स्टाप के पदो पर बरती दसवी पास करे हावेदन और सीवी एसी कंपार्टमेंट एग्जाम के लिए कर सकते हावेदन शुरू हुआ रजिस्टेशन लिंक और अब खबरे विस्तार से हरियानम वाचियों को अब गर्मी से राहत मिल सकती है मौसम विश्यसक्यों के अनुशार चैर जून से एक नया परश्य में विशोव सक्रिय होने की संभावना जटाई गई है इसके असर से तीन दिन तक राज्य में बारिश होने की संभावना बनी रहेगी इसके साथ ही मौसम में बदलाव से लोगों को भीशन गर्मी से राहत मिलेगी इसके असर से तेज होई चलने की भी संभावना जटाई गई है इसके साथ ही कई लाखों में आनसिक बातल चाहे रहेंगे वहीं कुछ जगोहों पर बुंदाबांदे की गतिविद्या देखी जा सकती है हालांकि इस दोरान नमी वाली हवाव के सांथ होने से उमस का सामना करना पड़ सकता है इस दोरान परदेश के अधिक्तम तापमान की बात करें पांसो बैलिस सीटों में से एंडिया को दोसो बान में इंडिया गठबंदन को 233 सीटे मिली है हालांकि भाजपा 272 के बहुमत आगडे को पार नहीं कर पाई लेकिन एंडिया को बहुमत मिल गया है 2014 में भाजपा को 288 और 2019 में 303 सीटे मिली थी इस बीच अब सरकार बनानी की तयार्या भी शुरू हो गई है एंडिया बुद्वार यानि आज सरकार बनानी का दावा पेस कर सकती है उसने अपनी घटक दलो की बुद्वार को बैठक बुलाई है पीम ने बिहार के सेम नितिस कुमार और टीडीपी नेता चंदरवावु नायडू को फोन कर बैठक के लिए बुलाया है उदर राश्पती भावन में सपत की तयारिया शुरू हो गई है आम लोगों के लिए 9 जून तक इसे बंद कर दिया गया है उदर इंडिया गटमंदन के भी दिलेवे वैठक बुलाई गई है राहूल गांदी ने प्रेस कोंफरेंस में बताया कि इसमें अगली रणनीती पर चर्चा की जाएगी इरेक्शन कमिशन की वेबसाइट के मुताबिक बात करें तो भासपा को 240, कॉंग्रेस को 99 में, सपा को 37, TMC को 39, DMK को 22, TDP को 16, JU को 12, सिवसेना UTP को 9, NCP सरत पवार को 7, राज़त को 4, और लोग जनसक्ती पार्टी रामिलास को 5, सिवसेना सिंदे को 7 सिटे मिली है लोग सबा चुनाव के रिजल्ट में भारती जन्ता पार्टी और बीजेपी को हरियान में जटका लगा है 2019 के चुनाव में सभी 10 सिटे जितने वाली बीजेपी को इस बार सिर्फ 5 सिटे मिली है भाजपा का लगातार दूसरी बार क्लिन शिप का सपना पूरा नहुसका हरियान की 10 लोग सबा वे एक उपचनाव सिट के लिए डाले गए मतों के गेंती के लिए कुल इक्याण में मतगर्णा केंदर बनाए गए थे इन केंदरों में मंगलवार सुबह 8 बजे से मतगर्णा सुरू हुई सबसे पहले पोस्टल बैलेट के गर्णा की गई करनाल उपचनाव में भाजपा की जीत हुई है तो लोग सबा में दोनों दोलों को 5-5 सिटे मिली है भाजपा को करनाल, कुरुषेतर, फरिदाबाद, गुरुग्राम और भिवानी महेंदरगट सीट से जीत मिली है जबकि कॉंग्रेस ने अंबाला, सोनिपात, हिसार, सिर्शा और रोगतक सीट पर जीत दर्जगी है रोगतक लोगसबा सीट पर कॉंग्रेस की उमिदवार दीपेंदर सिंग खुड़ा ने हरियाना में सबसे बड़े अंतर से जीत आसिल किया है रोगतक लोगसबा के कुल 12,18,444 वोट यानि EVM वेब बैलेट पेपर के मिला कर थे जिन में से कॉंग्रेस की उमिदवार दीपेंदर सिंग खुड़ा को 7,83,538 वोट मिले है जबकि दूसरे स्थान पर आई भाजपा की उमिदवार डाक्टर अर्विन सर्मा को 4,38,280 वोट मिले है जिसके बदोलत दीपेंदर सिंग हुड़ा 3,45,298 वोट से विजय हुए है जो पूरे हरियाना में सबसे बड़ांतर है दीपेंदर सिंग हुड़ा ने शुर्वात से बढ़त बना ली थी और या बढ़त ना के उल लगातार जारी रही बलकि बढ़ती भी गई साथी दीपेंदर सिंग हुड़ा ने रोतक लोकसवा सीट में आने वाले सबी 9 विधान सवा सीटों पर जीत असल की है हरियाना में बिवानी मेहंदर कट लोकसवा सीट पर भाजपा की चोदरी द्रमीर सिंग तीसरी बार चुनाव जीत गई है उनको कॉंग्रेस की रावदान सिंग से 4,809 वोटों से बढ़त मिली है हालांकि अभी चुनाव आयों की और शेब भाजपा परतैसी की जीत का फाइनल मार्जिन गोशित नहीं कियागा है इस सीट पर कुल 17 केंडिडेट थे भाजपा की द्रमीर सिंग को 5,82,735 वोट मिले है कौंगरेस की रावदान सिंग 5,41,926 वोट लेकर दूसरे स्थान पर रहे है पूर्व विदाएक एम जजपा की परतैसी रावबादूर सिंग कोई करिश्मा नहीं दिखा सके उनको केवल 15,76 वोटों से ही संतोष करना पड़ा यहां नोटा को 5,197 वोट मिले है यह चुनावलाड रही 13 परतैसी ज़्यादा है यहां तीन परतैसी को छोड़ कर 6 कोई भी परतैसी 7,000 वोटों तक नहीं पहुंचा हर्याना की गुरूगराम लोगसभा सीट पर BJP परतैसी राव इंदर जी चिंग ने जीत दर्ज कर ली है गुरूगराम सीट पर राव की लगातर चोथी जीत है राविंदर जी चिंग ने कोंगरेस परतैसी और फिल्म स्टार राजबाबर को 75,000 से जादा वोटों से माद दी है सुबह 8 बजे शुरू ही काउंटिंग की दोरान साम होते होते कई बारी सीट पर बड़ा उलट फिर भी हुआ सुबह काउंटिंग शुरू होने के लगात और 6 गंटे बाद तक कोंगरेस के परतैसी राजबबर बढ़त बनाये वे थे लेकिन जब गुरुग्राम बाद सापूर सीट के काउंटिंग के रुजान आने लगे तो बाजी पलटती चले गई इन दोनों सीटों से रावएंदरुज सिंग को काफी बड़े अंतरसे वोट मिले रावएंदर जी चिंग को नो कि तीनों विधान सबा सीटों पर हार का सामना करना पड़ा जबकि 6 अन्य विधान सबा में कोंगरेस प्रतैसी के मुकाबले लीड़ मिली पटोदी रेवाडी बावल ऐसे तीन विधानसवा छेतर हैं जहांसे राविंदर जी चिंग को उम्मीत के मताबिक लेड नहीं मिल पाई जीत के बाद राविंदर जी चिंग ने बीजेपी के 400 पार नारे पर भी तंच कशा रेवाडी के रामपुरा हाउस में समर्थकों के बीच राविंदर जी चिंग ने कहा कि जब मुझ से मीडिया वाले 400 पार के नारे पर सवाल करते थे तो मैं सिर्फ इतना कहता जो होगा भगवान ब्रोश होगा मेरा दिल नहीं मान रहा था कि हम 400 पार जाएंगे लेकिन आज के दिन हमारी सरकार बन रही है राविंदर जी चिंग ने ये भी कहा कि हमें अभी से विधान सभा चुनाओ की तयारी करनी है हो सकता है कि समय से पहले हर्याना में विधान सभा चुनाओ हो खुद के बैटी आर आपको इस बार चुनाओ जरूर लड़ाएंगे हमें दक्षने हर्याना के जरिये सत्ता मिशीन होना है हर्याना की सबसे होट शीट करनाल लोगसभा शीट से पूर शेम मनोहरलाल खटर 2,99,000 जादा वोटों के अंतर से जीत गई उन्हें कुल 6,98,992 से जादा वोट मिले हैं जबकि उनके परती दोंदी कॉंगरिस की दिवयान सुपुदी राजा को 4,80,000 से जादा वोट मिले हर्याना के पूरू शीएम और करनाल लोगसभा परताशी मनोहरलाल खटर ने करनाल की जनता का आभार वेक्तिया सियम ने कहा कि सभी के अपने अपने अनुमान होते हैं और हमारा भी अनुमान था कि हम यहां से 10 क्रिदर सीटे जीत लेंगे लेकिन जन्ता ने जो फैसला दिया है वे मानने है उनको नमन करते हैं और अब मन्तन क्या जाएगा कि क्या कारण रहे हैं और आने वाले विधान सभा चुनाओं में लोगसभा वाली कोई गलिती नहीं हो इसका भी ध्यान रखा जाएगा हारियना में क्रूचेतर लोगसभा सीट बड़े उतार चड़ाओ की बीज आखिरकर भाजपा ने जीत ली भाजपा की परतेशी नवीन जिंदल ने गटबंदन में चुनाओ लड़ रहे आम आधिम पार्टी के सुशिल गुपता को 39,021 वोटों से आराया नवीन जिंदल ती तीसरी नंबर पड़ाए बसपा के दिपक मेहरा को 20,947 वोट मिले हैं हरियना के सिर्षा लोगसभा छेतर में कॉंग्रेस की परतेशी कुमारी सेलजा ने चुनाओ जीत लिया है उन्होंने भाजबा के आसोक तवर को 2,68,497 वोटों के भारी अंतर से आराया चुनाओ आयो के प्रारंबिक डाटा के अनुसर बात करें तो कॉंग्रेस को शिर्षा में 7,33,823 वोट मिले हैं भाजबा के आसोक तवर को 4,65,326 वोट मिले बताने कि कुमारी सेलजा सुबह से भाजबा 85 पर लीड बनाये हुए थी उनके वोटों का अंतर लगातार बढ़ता गया आसोक तवर इसके बाद काउंटिंग के बीच में ही सेंटर छोड़कर चले गए थे शिर्षा लोगशबा सीट से कुल 19,80 चुनाओ में थे इनमें जजबा की रमेश खटक को केवल 20,80 वोट मिले तो वहीं सिर्षा सी लोगशबा सीट पर चुनाओ में जीत के बाद कॉंग्रेस परताशी कुमारी सेलजा ने कहा कि वह सैदव जनता की रिणी रहेंगी उनका लक्स चेतर को विकास, सिक्साथ, चिकित्सा वे बुनियादी सुविदाएं उपलब्द करवाना उनकी प्राथ्मिकतर रहेगी हारियाणा में सोनीपात लोगशबा सीट पर कॉंग्रेस ने चुनाओ जीत लिया है कॉंग्रेस के सत्पाल ब्रह्मचारी ने भाजपा की मोहनलाल बडोली को कड़े मगाबले में 21,816 वोटों से माद दी मोहनलाल बडोली करीब एक घंटा पहले हार मानकर काउंटिंग सेंटर से चले गए थे चुनाओ आयो की डेटा के अनुसार कॉंग्रेस को 5,48,682 में भाजपा को 5,26,866 वोट मिले है हालाएं कि इसमें मामूली फ्यर बड़ल संभा हो सकता है सुबह से ही यहां भाजपा की मोहनल बडोली बा कॉंग्रेस के सत्पाल ब्रमाचारी के बीच कांटे की टकर देखने को मिली इन्हें लोग जज़पा की परताप की परताप की यहां कोई खास परभाव नहीं जता सके सुबह आठ बजे मदगरना सुरू होने के साथ भी बड़त बनाई रहे तो कॉंग्रेस उनके बड़त को किसी भी राउंड में तोड नहीं पाई फ्रिदाबाद लोगशबाद सीट से बाजपा को 788,599 वोट मिले हैं तो कॉंग्रेस को 6,565,655 वोट मिले यहां चुनाओं में कुल 24 परताशी मैदान में थे तीसरे नमबर पर बसप्रा की परताशी किसन ठाकुर रहे हैं जिने 25,206 वोट मिले हैं इने लोग के सुनिल तेवतिया को 8,885 वोट तो में जजपा की नलिन हुड़ा को 5,361 वोट मिले हैं उन्होंने अपनी करीबी परती दोंदी भारती जंदा पार्टे की परताशी बंतों कटारिया के मुकाबले 38,806 मतों के अंतर से सभी 9 विदान सभा हलकों में 6,62,572 में भारी मतों के साथ जीत आचिल की है बंतों का डारिया को 6,3,786 मत पड़े अंबाला लोगसभा चेतर में 9 विदान सभाल के हैं जिन में इसे 5 हलकों पर भाजपा की दिगज नेताओं का दबदब रहा है इस बार नारायनकर्ण मुलाना वे अंबाला सीट में कांटे के टकर होने के बावजूद वरोन चोदरी को इन सीटों पर भारी मत पड़े वहीं इंडियन नेशनल लोगदर के गुरुप रिट सिंग को 8,837 मत पड़े तो मैं जननाएक जनता पार्टी की किरन पूनिया को 6,016 जबकि 6,371 लोगों ने नोटा का बटन दबाया हर याने की हिसार लोगसभा सीट पर कोंगरिस की जीत हुई है यहां से कोंगरिस की उमिद्वार जया प्रकास ने 63,381 वोटों से जीत हासिल की है इसार सीट पर कोंगरिस की जीत प्रकास और बीजेपी उमिद्वार अंजी चोटाला के बीच सुरवात में एक कड़ा मुकाबला देखने को मिला लेकिन बाद में जेपी ने बढ़त बनाई जनाना एक जनता पार्टी यानि जेजेपी की नेना चोटाला और इंडिया नेशनल लोगसवा यानि इनेलों के सुनायना चोटाला मुकाबले में कही नहीं दिखाई दी इसार लोगसवा के नतीजों से उच्छाहित कोंगरिस परताशी एम पूर केंद्रे मंतरी जेपरगास खुश नजर आए जेपरगास ने कहा कि तस्वीर लगवग साफ हो गई है अभी तक के जो आकड़े सामने आए हैं उनमें सेहरों में भी कॉंगरिस ने अच्छा परतस्न किया है जेपी ने दावा किया कि अब हरियाना विदान सभा में भी पूर मुख्यमंतरी बुपेंदर शिक हुट्डा की गारंटी चलेगी केहंदर में तीसरी बार सरकार बनाने के भाजपा के दावों की बीच परधान मंतरी नरेंदर मोधी मंगलवार को पार्टी मुख्याले पहुचे उन्होंने कारेकरताओं को संभोधित किया लेकिन जुबान पर भाजपा कम और NDA का नाम जादा रहा 34 मिनट के अपने धन्यवाद भाजपा का नाम आठ बार लिया तो ही NDA यानि भाजपा के सयोगी दल का हवाला दस बार आया प्रधान मंतरे ने विशेश तोर पर आंधर प्रदेश के पूर मुख्यमंतरी चंदरबाबु नाइडू और बिहार के मुख्यमंतरी नीतेश कुमार का जिक्र भी गया उन्होंने दोनों के नेतरतों में सांदर परदर्शन के सराहना की साथी तीसरे कारेकाल में NDA नेतरतों में अच्छा काम करने का भरोशा भी दिया दरसल 2014 और 2019 में अपने दम पर सरकार बनाने वाली भाजपा इस बार बहुमत से दूर है यानि बहुमत से 30-32 सीट कम चंदरवाव नायडो की टीडिपी 15 सीटों के साथ दूसरी और नीतिश कुमार की जेडियू 12 सीटों के साथ तीसरी सबसे बड़ी पार्टी उबर कर सामने आई है पीम के भाषन के ठीक डेट गंटे पहले कॉंग्रेस अद्यक्स मलिकार जुन खडगे और राहूल गांदी ने प्रेस कॉंफरेंस की थी दोनों ने सरकार बनाने के लिए टीडिपी और जेडियू से समर्थन के सवाल पर इंकार नहीं किया था खडगे ने तो यहां तक कहा कि अभी सब यहीं बता दूँगा तो मोदी जी अलर्ट हो जाएंगे लोग सोवा चुनाओ के नतीजों वाले दिन सैंसेक्स 4,399 अंके बड़ी ग्राउट के साथ 72,89 इस्तर पर क्लोज हुआ वहीं निप्टी में भी 1399 अंकों की बड़ी ग्राउट देखने को मिली और यह 21,884 इस्तर पर क्लोज हुआ एंटीपीसी और SBI की सेरों में तकरीवन 15% की ग्राउट देखने को मिली तो मैं सोने चांदी की केमतों में बड़ा देखने को मिली है आज खबरों बशितना ही देखते रहे है आपका अपना हरियाना का सबसे बेहतरे न्यूज चैनल CWB हिंदी न्यूज नमस्कार इसी आसा के साथ आपका दिन सुब रहे